दोस्तों yono lite SBI State Bank of India का एक ऑफिशियल ऐप है जिसका यूज करके आप किसी को पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसके अलावा आपका बैंक का जो ट्रांजैक्शन स्टेटमेंट है उसे देख सकते हैं और डाउनलोड भी कर सकते हैं। इसके अलावा इस एप्लीकेशन में आपको बहुत सारे इंपॉर्टेंट फीचर है देखने को मिल जाता है। सो मैं आपको इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस लाइव दिखाने वाला हूँ कि आप किस तरीके से yono lite S B I application में फर्स्ट टाइम register कर सकते हैं। तो इस वीडियो को बिना स्किप किए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। साथ में चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो आपके लिए लाता रहता हूँ। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले जो अपना गूगल प्ले स्टोर एप्लीकेशन है ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद से आपको सर्च बार में जाकर सर्च कर लेना है yono lite. तो मैं यहाँ से सर्च कर लेता हूँ। सर्च करने के बाद से यहाँ पे सबसे ऊपर में yono lite SBI का जो एप्लीकेशन है आ जाएगा, तो इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है। मैंने इसे ऑलरेडी इंस्टॉल कर लिया है, तो यहाँ पे ओपन पे क्लिक करता हूँ। तो ओपन करने के बाद से जो इसका यूजर इंटरफेस है कुछ इस प्रकार से आ जाएगा। उसके बाद से यहाँ पे आपको फ़ोन कॉल का परमिशन है आ जाएगा, तो इसको आपको अलाउ कर लेना है। तो इसको जैसे ही आप अलाउ करते हैं उसके बाद से यहाँ पे आपके सिम सेलेक्ट करने के लिए ऑप्शन आ जाएगा। तो जो भी आपका रजिस्टर मोबाइल नंबर है यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। आपका जो रजिस्टर मोबाइल नंबर है आपके मोबाइल में अवेलेबल होना चाहिए। तो चलिए मैं यहाँ से सेलेक्ट करके उसके बाद से प्रोसीड पे क्लिक करता हूँ। तो प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद से यहाँ से आपके मोबाइल से एसएमएस सेंड करने के लिए परमिशन आ रहा है, तो इसको भी आपको अलाउ कर लेना है। अलाउ करने के बाद से यहाँ से आपके मोबाइल वेरिफिकेशन के लिए आपके मोबाइल से एक एसएमएस सेंड किया जाएगा, तब तक यहाँ पे आपको वेट कर लेना है। तो वेट करने के बाद से यहाँ पे आपको registration का ऑप्शन आ जाएगा। तो सबसे ऊपर में आपका यूज़र नेम आ रहा है, तो यहाँ पे अपना इंटरनेट बैंकिंग का जो यूज़र नेम है इंटर कर लेना है और नीचे में उसका जो पासवर्ड है इंटर करके उसके बाद से register पे क्लिक करेंगे। तो चलिए मैं यहाँ से इंटर करके उसके बाद से register पे क्लिक करता हूँ। तो register पे क्लिक करने के बाद से यहाँ पे इंटरनेट बैंकिंग और मोबाइल बैंकिंग का जो टर्म एंड कंडीशन है आ जाएगा। तो उसके बाद से यहाँ पे I accept के सामने जो बॉक्स है उस पर टिक आउट कर लेंगे। तो जैसे ही आप टिक आउट करते हैं तो नीचे यहाँ पे एक्सेप्ट का जो ऑप्शन है आ जाएगा, तो इस पर आपको एक्सेप्ट कर लेना है। तो एक्सेप्ट करने के बाद से यहाँ पे आपको रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक एक्टिवेशन कोड है सेंड कर दिया जाएगा। उस एक्टिवेशन कोड को यहाँ पे एंटर एक्टिवेशन कोड में एंटर करके उसके बाद से सबमिट पे क्लिक करेंगे। तो मेरा जो यहाँ पे एक्टिवेशन कोड है आ चुका है, तो यहाँ पे मैं इंटर करके उसके बाद से सबमिट पे क्लिक करता हूँ। तो सबमिट पे क्लिक करने के बाद से यहाँ पे यूजर एक्टिवेशन सक्सेसफुल का जो पॉपअप है यहाँ पे आ जाएगा, यानी कि जो आपका यूजर एक्टिवेशन है वो सक्सेसफुली हो चुका है। उसके बाद से यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। तो ओके पे क्लिक करने के बाद से यहाँ पे आपको login करने के लिए आ जाएगा। तो यहाँ पे अपना यूजर नेम और पासवर्ड डालकर यहाँ पे login पे क्लिक करेंगे। तो चलिए मैं यहाँ से login कर लेता हूँ।
तो login करने के बाद से यहाँ पे आपको इजी पिन सेट करने के लिए ऑप्शन है आ जाएगा। तो उसके बाद से सेट करना चाहते हैं तो यहाँ पे एनेबल नाउ पे क्लिक करेंगे। अगर बाद में करना चाहते हैं तो यहाँ पे लेटर पे क्लिक करेंगे। तो मैं यहाँ अभी करना चाहता हूँ तो यहाँ पे एनेबल नाउ पे क्लिक करता हूँ। तो एनेबल नाउ पे क्लिक करने के बाद से यहाँ पे enable easy pin login आ रहा है तो यहाँ पे ऑफ पे क्लिक करेंगे। तो ऑफ पे क्लिक करने के बाद से यहाँ पे नीचे में आपको इजी पिन सेट करने का जो ऑप्शन है यहाँ पे आ जाएगा। तो उसके बाद यहाँ पे आपको कोई भी सिक्स डिजिट का एक इजी पिन है इंटर कर लेना है। आपका जो इजी पिन होगा उसमें कोई भी सीक्वेंस नंबर और रिपीटेड नंबर नहीं होना चाहिए। इसके अलावा आपको तीन से ज़्यादा इसमें यूनिक नंबर होना चाहिए। तो इसको आपको यहाँ पे इंटर कर लेंगे। उसके बाद से यहाँ पे I accept पे क्लिक करके उसके बाद से कंफर्म पे क्लिक करेंगे। तो कंफर्म पे क्लिक करने के बाद से आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक ओ टी पी है सेंड कर दिया जाएगा। तो मेरा यहाँ पे ओ टी पी आ चुका है तो मैं इसे कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर लेता हूँ। उसके बाद से सबमिट पे क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक करेंगे तो उसके बाद से यहाँ पे आ जाएगा you have successfully set your easy pin for login, यानी कि आपका सक्सेसफुली इजी पिन है यहाँ पे सेट हो चुका है login के लिए। तो उसके बाद से ओके पे क्लिक करेंगे। तो ओके पे क्लिक करने के बाद से यहाँ पे आपको yono lite S B I application में login हो जाएगा, जो कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि मेरा यहाँ पे login हो चुका है।
सो इस प्रकार से आप घर बैठे आसानी से फर्स्ट टाइम है yono lite SBI में registeration कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।